Hello, welcome to power of unboxing. आज मैं करने वाला हूँ कंपैरिजन दो अलग Bluetooth डिवाइसेस का जो है neckband. सबसे पहला है हमारे पास BOAT ROCKERZ 255, दूसरा है हमारे पास Sennheiser CX 150BT। ये दोनों Bluetooth ईयरफोन्स हैं, इन ईयर ईयरफोन्स। तो इनके बारे में मैं पहले आपको बता देता हूँ। दोनों ही Bluetooth 5 वर्जन सपोर्ट करते हैं, यानी कि दोनों ही अलग अलग दो डिवाइसेस से कनेक्ट हो सकते हैं एक टाइम पे। दोनों इसकी जो बैटरी लाइफ है रॉकर्स की, ये आठ घंटे का टॉक टाइम देता है और ये Sennheiser का है जो ये देता है आपको करीबन दस घंटे का टॉक टाइम। ये दोनों की बैटरी लाइफ हुई। आ, मैं आपको दिखा भी देता हूँ दोनों प्रोडक्ट्स कैसे हैं। उससे पहले मैं बताता हूँ इनके बॉक्स में आ, मुझे क्या-क्या मिला है। सबसे पहले मैं दिखाता हूँ रॉकर्स के अंदर क्या-क्या मिलता है। तो BOAT ROCKERZ के अंदर हमें सबसे पहले मिलता है इसका एक मेन यूनिट जो इसका ईयरफोन होता है, जो neckband के साथ आता है। साथ ही साथ इसके अंदर हमें यूज़र मैनुअल मिलते हैं, वारंटी कार्ड मिलता है एक साल का। साथ ही साथ इसके अंदर मिलते हैं आपको दो ईयरबड्स और एक चार्जर जो टाइप सी चार्जर है। और अब देखते हैं हमें Sennheiser में क्या-क्या मिलता है। Sennheiser में भी हमें काफ़ी कुछ यही चीज़ें मिलती हैं। हमें मिलता है सबसे पहले तो एक ईयरपीस, साथ ही साथ इसके अंदर मिलते हैं तीन ईयरबड्स के सेट और साथ ही साथ मिलता है इसमें टाइप सी चार्जर। अब दोनों को कंपेयर करके देखते हैं कि इनमें फ़र्क क्या है और कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा। दोनों ईयरफोन्स अवेलेबल है मेरे पास। अब पहले हम इनको देख लेते हैं दोनों में फ़र्क क्या-क्या है। अच्छा, ये जो है इसका ये प्लास्टिक का है पूरा पीस, जो कि बिल्कुल स्ट्रेचेबल है, ऐसे बैंड हो जाता है। इसको आप सिंपली अपने गले में ऐसे पहन सकते हैं। यहाँ पे इसमें मैग्नेट है जिससे कि आप इसको चिपका सकते हैं और ये आपके गले में ही रहेगा। आ, बल्कि जब हम Sennheiser की बात करते हैं इसके अंदर कोई मैग्नेट नहीं है, इसको आप नहीं चिपका पाएंगे। इसका कंट्रोल यहाँ पर है और ये पूरी एक वायर है। यहाँ पे इसमें इसका एक बैटरी पीस है।
तो जैसे बैटरी मैंने बताया था, इसकी बैटरी बैकअप दस घंटे का है टॉक टाइम। रॉकर्स का जो बैटरी बैकअप है आठ घंटे का है। अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं, जॉगिंग वगैरह करते हैं, तो आपको मैं बता दूं कि आप ये वाला इन दोनों में से अगर लेना चाहें तो ये वाला बेटर रहेगा, क्योंकि ये आपके गले में आराम से फिट रहेगा और इसके अंदर यहाँ पे इसमें सपोर्ट भी है जो कि आप अपने कान में इस तरह लगा लेंगे तो ये कान में फिट हो जाएगा। अगर आप जॉगिंग भी करेंगे तो ये कान से निकलेगा नहीं। हालांकि Sennheiser की बात करें तो इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप इसे पहनते हैं तो कान में तो फिट हो जाएगा, लेकिन अगर आप जॉगिंग वगैरह करते हैं तो आपके लिए बिल्कुल सही नहीं रहेगा, क्योंकि ये जो बैटरी पीस है इसका ये उछलता रहता है तो आपको काफ़ी मुश्किल होगी। बाकी हम इसकी साउंड की बात करें तो साउंड में बिल्कुल फ़र्क है दोनों के। ये जो रॉकर्स है बोट का, इसके अंदर बहुत बेस है तो काफ़ी अच्छी साउंड आती है। बल्कि जब हम कंपेयर करते हैं इससे Sennheiser से, Sennheiser में बिल्कुल भी बेस नहीं है, लेकिन इसके अंदर आपको आवाज़ बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर सुनाई देगी। तो यही फ़र्क है, अगर आपको क्रिस्टल क्लियर आवाज़ सुननी है, हर एक बीट सुननी है तो आप Sennheiser यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको बेस सुनने का शौक़ है तो आप ये ले सकते हैं। दोनों की Bluetooth कनेक्टिविटी का तरीका बिल्कुल सेम है। इनकी जो मेन्यू बटन है, इनका जो मेन पावर का बटन होता है बीच में, उनको आप प्रेस करके रखेंगे तीन सेकंड, उसमें लाइट ब्लिंक होने लगेगी। आपको अपने फ़ोन में कनेक्ट करना है, उसके बाद में सर्च करके सिंपली कनेक्ट हो जाता है। दोनों की फंक्शनैलिटी बिल्कुल सेम है, कोई फ़र्क नहीं है। कॉल पिक करने के लिए आपको बीच के बटन यूज़ करने पड़ते हैं, डिसकनेक्ट करने के लिए दोनों में ही आप बीच का बटन प्रेस करके रखेंगे कुछ सेकंड के लिए, कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी। वॉल्यूम अप का बटन है, डाउन का बटन है, जिससे गाने आप आगे और पीछे भी कर सकते हैं कुछ सेकंड उसको प्रेस करने के बाद। और ज़्यादा कुछ फ़र्क है नहीं इनके फंक्शनल, सिर्फ आवाज़ है जो थोड़ा सा इसकी इनकी फ़र्क है। अगर जैसा मैंने बताया आपको, अगर, अगर आपको बेस पसंद है तो आपको ये वाला लेना चाहिए। अगर आपको क्रिस्टल क्लियर साउंड चाहिए तो आप Sennheiser ले सकते हैं। अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो आप इसके लिए जा सकते हैं। अगर आप एक जगह बैठ के आराम से काम करते हैं, स्पोर्ट्स पर्सन नहीं है, तो आप ये भी ट्राई कर सकते हैं। यही था दोनों इन प्रोडक्ट्स का कंपैरिजन। ये मेरे रिव्यूज़ हैं। अगर आपको इनके बारे में कुछ और पता है जो कि अच्छा या बुरा है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, ताकि मैं अगले कुछ वीडियो बना के बाकियों के साथ भी शेयर कर सकूं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब भी कर लें और मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.